सपा सतकार खत्रे में गटसंदन पडूली मायाबती माय बतीनी रेस्पा सथकार पर हमला बोला है पिछले लोकसवा चुनाम में बसामें नहीं बलकी सपा ने अपना बोर्ट महाचपा को तांथ पर कराया था जिसकी वजासे सपा की स्थिफी खराब बनी हुई है इसलिए मायावती गढवन्दन की बात कर रही है बसपा सुप्रीम की और से जारी प्रेस बयान में कहा गया है कि सपा में टिक्तों को लेकर सरकारों के मुख्या के आयजीन जो बयान आ रहे हैं सपा में आजसी वर्चार्स्व की लड़ाई अभी तक खतम नहीं हुई है उन्होंने कहा है कि सपा सरकार के मुख्या को यह मालूम होना चाहिए कि लोग सावा में भले एक सीट नाव जीती हो लेकिन फिर भी वोट प्रतिशत के हिसाब से पार्टी पूरे देश में भाजपा और कांग्रेस के बाद तीसरी नंबर की पार्टी बनकर उबरी है बसपास सुप्रिम ने कहा है कि 35 दिन बाद भी नोड़बंदी से लोगों की परिशानी अभी तक कम नहीं हुई है ऐसे हालातों में परधान मंत्री नरेंध मोदी को इस फैसले की समिक्षा करनी चाहिए मोडबंदी को लेकर परधान मंत्री पर निसाना साधा मगर उन्होंने उत्तर परदेश सरकार के साथवे वेतन आयों की सिफारिसों को लागू करने के फैसले पर गोले से परहेश किया है साथ मुख्य मुद्री अखिलेश यादक को सपासकार का मुख्या कहा है SM News की रिपोर्ट